हेलो गाइस, मैं विजेंद्र प्रजापति। टाइम ना मिलने के कारण मैं आपको बोर्ड पे नहीं बता पा रहा हूँ, तो मैंने सोचा कि आपकी स्टडी ब्रेक ना हो, इसके लिए मैं पेपर और पेन लेकर ही बैठ गया आपको समझाने के लिए। तो <clears throat> चलिए शुरुआत करते हैं। Let's start exercise 8.3। 8.3 में बेसिकली आपको है trigonometric ratio of the complementary angles. तो यानी यहाँ पे हम साइड के रेशियो की बात ना करके हम थीटा के टर्म में बात करेंगे। तो जैसे कुछ बेसिक्स है, ऐसे भी आप कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कितने का होता है, 90 डिग्री का होता है, ठीक है। तो उन्हीं उसी के बेस पे हम बात करेंगे। तो जैसे थ्योरम आपकी क्या है, जो थ्योरम है आपकी, तो थ्योरम में अगर हम देखें तो पहले थ्योरम कहती है कि साइन 90 माइनस थीटा अगर है then it will equal to cos theta, यानी हम साइन 90 माइनस थीटा को कॉस थीटा लिख सकते हैं। Suppose that, suppose that for example अगर आपके पास साइन 18 डिग्री है, सपोज साइन 18 डिग्री है, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, साइन 90 में से माइनस कर लो, 90 माइनस 18 कर लो, कितना आ जाएगा आपका 2 एंड एट माइनस वन सेवन आ गया आपका, ठीक है। तो आप यहाँ पे इसको आप ले सकते हो 90 माइनस सेवेंटी टू डिग्री। देखिए वैल्यू भी चेंज नहीं हुई हमारी, हमारी साइन 18 है, यहाँ पे भी साइन 18 के बराबर है, बस हमने इसको 90 के टर्म में कन्वर्ट कर लिया। अब इसको अकॉर्डिंग टू थ्योरम हम लिख सकते हैं आपका कॉस थीटा, तो ये हमारा थीटा हो गया, ये हमारा 90 हो गया, तो ये हमारा थीटा की जगह पे नहीं कॉस 72 इसको हम एज अ राइट कर सकते हैं। I hope आप समझ में आ गया होगा कि क्या है ये चीज़। ऐसे ही अगर हम दूसरे की बात करते हैं, है? जैसे दूसरा हमारा जो है, ऐसे ही आपका कॉस 90 माइनस थीटा जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है साइन थीटा के टर्म में, ओके। एंड ऐसे ही थर्ड क्वांटिटी जो है आपकी tan 90 degree minus theta जो है, ठीक है, वो एक कन्वर्ट हो जाता है कॉट थीटा में, ठीक है। और ऐसे ही इसका वाइस वर्सा भी होता है, ठीक है, आप वाइस वर्सा भी लिख सकते हो इसको कि ऐसा होगा, तो यानी आप ऐसे लिख सकते हो कि कॉट 90 माइनस थीटा हो तो इसको हम टेन थीटा राइट कर सकते हैं। ऐसे ही है अगर फोर आइडेंटिटी, चाहे आप इसको फोर मान लीजिए तो ये फाइव हो जाएगा आपका। तो आ, आप इसको लिख सकते हो कि cosec cosec 90 minus theta है तो ये सेक में कन्वर्ट हो जाता है। और अगर आपका सेक 90 डिग्री माइनस थीटा है तो ये आपका आ, हो जाएगा कोसेक कोसेक थीटा में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये आपकी आइडेंटिटीज़ हैं, इन पे हम बात करेंगे। ये प्लस पे भी होती हैं, लेकिन अभी के जो है उसमें आपका वो माइनस पे ही अरेंज है, तो हम प्लस वाला भी देख सकते हैं। जैसे <clears throat> हमारा मेन क्या रहेगा कि हमको साइन अडॉप्ट करना देखना रहेगा कि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, यहाँ पे आपका जो ऑल पॉजिटिव होता है, हैं ऑल पॉजिटिव होते हैं ऑल, इसमें आपका साइन और उसका अपोजिट जो होता है वो पॉजिटिव होता है, बाकी सब निगेटिव होते हैं। इसमें क्या है, टेन पॉजिटिव होता है और इसका अपोजिट पॉजिटिव होता है, बाकी सब निगेटिव होते हैं। इसमें क्या है, कॉस आपका पॉजिटिव होता है और इसका अपोजिट, और बाकी सब निगेटिव होते हैं। यानी इसमें साइन और कोसेक, चाहे लिख लो कोसेक, इसमें टेन एंड कॉट और इसमें सेक, ठीक है। तो अगर आप 90 प्लस, सपोज that 90 plus आप करते हो थीटा, तो ये इसमें घुस जाएगा ये, ठीक है। अब इसमें क्या है कि साइन तो पॉजिटिव है, कोसेक पॉजिटिव है, but other ratio are the negative है। तो अब जब सपोज that आप साइन 90 प्लस थीटा आप करते हो तो कोई चेंजेस नहीं होगा, क्योंकि साइन 90 प्लस थीटा इस क्वाड्रेंट में आ जाएगा सेकंड में, और साइन इसमें क्या होता है, पॉजिटिव है। ले तो ये इसको क्या लिखेंगे, कॉस थीटा आप लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वैल्यू हमारी फाइनली फाइनल वैल्यू हमारी चेंज नहीं होनी चाहिए। बट बट अगर आप कॉस 90 डिग्री प्लस थीटा आप लिखते हो तो आप यहाँ से उठ के इसमें आए सेकंड क्वाड्रेंट में, और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस की वैल्यू क्या होती है, निगेटिव होती है। ये कन्वर्ट तो होगा, ये कन्वर्ट होगा आपका साइन थीटा में, बट निगेटिव साइन के साथ। तो ऐसे ही बाकी का हम इसमें ऑब्जर्व कर लेंगे और देख लेंगे। तो ऐसे इसकी ज़रूरत ज़्यादा नहीं पड़ेगी, आपको पड़ेगी ज़रूरत तो इन्हीं तीनों की पड़ेगी। जो ये वाले हैं आपके रेशियो यहाँ से यहाँ तक, इन्हीं रेशियो की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी आपको, ठीक है। अच्छा चलिए हम देखते हैं ज़रा ये कैसे आता है, ठीक है, ये कैसे होता है, इस चीज़ को हम ज़रा देखते हैं।
तो let's see how it's comes, कैसे ये आता है, हम इस चीज़ को देखते हैं ज़रा। सपोज that आपके पास एक ट्रायंगल है, पी एम ओ है, ठीक है, ये 90 डिग्री है। तो अगर साइन थीटा का आप रेशियो निकालें, साइन थीटा का अगर आप रेशियो निकालें तो क्या आप लिखेंगे, आपको क्या आता है, परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस होता है, यानी P M upon O P आप राइट करेंगे। ओके गुड। नाउ अगर आप दूसरे थीटा की बात करें, अगर इसकी बात करें तो इसको क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं 90 माइनस थीटा, इस चीज़ को ये लिख सकते हैं, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो ये 90 माइनस थीटा होगा। तो अगर हम इस एंगल को लें, इस एंगल को, ठीक है, इस एंगल को लें अगर कॉस के टर्म में हम, ठीक है, तो अगर कॉस 90 माइनस थीटा लें तो इसके सामने आपका ये परपेंडिकुलर हो जाएगा और ये हाइपोटेनियस होगा, ये बेस होगा। तो आखिर कॉस थीटा का रेशियो क्या होता है, base upon hypotenuse, base upon hypotenuse. तो बेस आपका क्या हो जाएगा, पी एम अपान हाइपोटेनियस क्या हो जाएगा, ओ पी। तो आप देख रहे हैं ये फर्स्ट और ये सेकंड, ये दोनों इक्वल हैं, देख रहे हैं फर्स्ट एंड सेकंड इसके आर एच एस इक्वल हैं, सो एल एच एस भी इक्वल होंगे। यानी आप यहाँ से लिख सकते हो further sine theta equal to cos 90 minus theta. आप चाहें तो ऐसे ही बाकियों का भी एज it आप कर सकते हो। तो एक ये चीज़ मैंने आपको करके दिखाया जो कि आपकी सेकेंड आइडेंटिटी प्रूफ हो गई। I think आप समझ में आ गया होगा आपको। चलिए एक ज़रा सा हम एक एग्जांपल आपको दे देते हैं। सपोज that for example आपको ले लें, जैसे है कॉस 37 डिग्री है अपान साइन 53 डिग्री है। इसको आपको सॉल्व करना है कि क्या आंसर आएगा। तो देखिए ये इसमें कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन हम क्या लिख सकते हैं, कॉस, इसको 90 सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, कॉस 90 माइनस 53 लिख सकते हैं। कोई चेंज हुआ? कोई चेंज नहीं हुआ, बस हमने लिखने का तरीका बदल दिया। Okay, now denominator will same sine 53 degree, but in upper side you can write By the theorem sine theta, यानी cos 90 minus theta equal to sine theta. तो now you can write sine 53 degree and upon sine 53 degree, cancel out, answer will be 1। I hope आपको समझ में आ गया होगा introduction, और इससे रिलेटेड जो थ्योरम है वो भी समझ में आ गई होगी। तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल, और जो इस टाइम पे पेंडेमिक के कंडीशन में जो ऑनलाइन क्लासेस नहीं ले पा रहे हैं या क्लासेस जाने के एबल नहीं है, उनको शेयर कर दीजिए ताकि उनका भला हो सके। Thank you.